कहते हैं कि पक्षी का होना आकाश का ज़िंदा होना होता है। सचमुच पक्षियों से ही आकाश है। दुनिया भर में 9000 से दस हज़ार की तरह के पक्षी होते हैं। वर्तमान में पक्षियों की कई प्रजातियाँ लुप्त हो गई हैं और कई लुप्त होने के कगार पर हैं। आओ जानते हैं कि पक्षियों के संबंध में 20 रोचक जानकारी जिन्हें जानना आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। नमस्कार दोस्तों,
zoology में आपका स्वागत है।
दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो के नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर भी कर दें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर है, कौन सा पक्षी वृक्ष पर नहीं रहता और ना ही बैठता है? इसका उत्तर है टिटहरी। जो टिटहरी है हमेशा ज़मीन पर ही रहती है। हालांकि शुतुरमुर्ग, पेंग्विन, ऐमू, ऑस्ट्रिच और कीवी को भी इसमें शामिल किया जा सकता है। हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, कौन सा पक्षी छूने से मर जाता है? तो इसका सही उत्तर है टिटोनी। टिटोनी एक ऐसे पक्षी है जो इंसान का हाथ लगते ही मर जाती है। हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री है, वर्तमान में सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग है एक पक्षी है जो जमीन पर 70 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती है। प्राचीन काल में सहदुल या उकाब नाम का पक्षी भी होता था जो रूस में पाया जाता था। यह इतना विशाल होता था कि हाथी को भी अपने पंजे में दबाकर ले उठता था। अब हमारा क्वेश्चन नंबर फोर है, सबसे बुद्धिमान पक्षी कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है कौवा। जो कौवा है वो सबसे बुद्धिमान पक्षी है। हालांकि पांच पक्षियों को सबसे बुद्धिमान माना जाता है: तोता, मैना, बाज, कबूतर और कौवा। तोता और मैना को कुछ ही दिनों में मनुष्य की भाषा सिखाई जा सकती है, जबकि प्राचीन काल में बाज और कबूतरों से संदेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने के काम में लिया जाता था। हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव है, दुनिया का सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है हमिंग बर्ड। जो हमिंग बर्ड है वो सबसे छोटा पक्षी है। इसका दिल एक मिनट में 615 बार धड़कता है और यह हवा के विपरीत दिशा में भी उड़ने में सक्षम है। यह ह्यूमिंग बर्ड है जो पीछे की तरफ भी उड़ सकती है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, सबसे ऊंचाई पर कौन सा पक्षी उड़ता है? तो इसका सही उत्तर है हंस और सारस। जो हंस और सारस है वो सबसे ऊंचाई पर उड़ते हैं।
हंस सारस का नाम लिया जाता है, लेकिन गिद्ध भी कोई कम नहीं है। यह ग्यारह हजार दो सौ चौहत्तर मीटर की ऊंचाई पर उड़ सकता है। गरुड़ भी इस ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम है। हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन है, सबसे तेज गति से कौन सा पक्षी उड़ता है? तो इसका उत्तर है पेरेग्रीन फाल्कन। जो पेरेग्रीन फाल्कन है वो सबसे तेज गति से उड़ता है। यह 300 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, जबकि डक हाक लगभग 180 मील प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है। हालांकि बाज और गिद्ध की गति भी बहुत तेज होती है। हमारा क्वेश्चन नंबर एट है, किस पक्षी के उड़ने की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आती? तो इसका उत्तर है चमगादड़। जो चमगादड़ है जब वो उड़ता है तो उसके उड़ने की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आती। दोस्तों, चमगादड़ों को लोग बहुत ही कम देख पाते हैं, इसलिए कि रात में ही निकलते हैं और तो और ये जब उड़ते हैं तो इनके पंखों की आवाज़ सुनाई भी नहीं देती। हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन है, कौन कौन से पक्षी रात में जागते और दिन में सोते हैं? तो इसका उत्तर है उल्लू और चमगादड़ हैं, जो कि रात में जागते हैं और दिन में सोते हैं, इसलिए ये हमें दिन में दिखाई नहीं देते। हमारा क्वेश्चन नंबर टेन है, कौन से पक्षी की नज़र सबसे तेज होती है? तो इसका उत्तर है बाज। बाज की सबसे तेज नज़र होती है। फ्रेंड्स, बाज की नज़र बहुत पैनी होती है। वह एक मील की ऊंचाई से चूहे की स्थिति को स्पष्ट देख लेता है। हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कौन सा पक्षी नदी में तैर भी लेता है और आकाश में उड़ भी लेता है? तो इसका उत्तर है, वैसे तो सभी पक्षी थोड़ा बहुत तैरना जानते हैं, लेकिन फिर भी जल मुर्गी, बगुला, बत्तख और मुर्गा का नाम यहाँ लिया जाता है। जो जल मुर्गी, बगुला, बत्तख और मुर्गा है वो तैर भी सकते हैं और उड़ भी सकते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, कौन सा पक्षी सबसे सुंदर होता है? तो इसका उत्तर है मोर। मोर जो है वो सबसे सुंदर पक्षी होता है। हालांकि सुंदरता के मामले में और भी कई पक्षी हैं, जैसे रंग बिरंगे तोते, keel billed toucan, wood duck, Bohemian waxwing, blue jay, Atlantic puffin, flamingo, scarlet macaw, golden finch आदि।
लेकिन मोर का मुकाबला नहीं कर सकते। हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, ऐसा कौन सा पक्षी है जो ज़मीन पर कभी पैर नहीं रखता? तो इसका सही उत्तर है हरियल। जो हरियल है वो ज़मीन पर कभी पैर नहीं रखता, आसमान में उड़ते रहते हैं। और जो हरियल है वो उत्तर प्रदेश में पाया जाता है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, विश्व में कौन सी चिड़िया के पंख नौ रंग के होते हैं? इसका सही उत्तर है पिट्टा चिड़िया। जो पिट्टा चिड़िया है जिसके पंख है वो नौ रंग के होते हैं, ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, विश्व में ऐसा कौन सा पक्षी है जो बाघ की तरह बोलता है? तो इसका सही उत्तर है बिटॉन पक्षी। जो बिटॉन पक्षी है वो बाघ की तरह बोलता है। जो बिटन पक्षी है वो दक्षिण अमेरिका में पाया जाता है। हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, कौन से पक्षी के उड़ने में क्षमता ज़्यादा होती है? तो इसका उत्तर है सुटीटर्न। जो सुटीटर्न है वो एक ऐसा पक्षी है जो लगभग तीन से चार घंटे लगातार उड़ सकता है। कुछ बत्तखें एक दिन में 532 किलोमीटर तक उड़ सकती हैं। हंस और सारस भी सैकड़ों किलोमीटर तक बिना रुके उड़ सकता है। हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, किस पक्षी के पंख नहीं होते हैं? तो इसका उत्तर है कीवी। कीवी दुनिया में अकेला पक्षी है जिसके पास पंख नहीं होते। हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन है, कौन कौन से पक्षी पंख होने के बाद भी उड़ने में सक्षम नहीं है? तो इसका उत्तर है शुतुरमुर्ग, पेंग्विन, ऐमू, ऑस्ट्रिच, गुआम, रेल, दक्षिण द्वीप तकाह, kakapo, Falkland, steamer duck, little spot kiwi, बेका और उत्तरी कैसोरी। ये सब ऐसे पक्षी हैं जो पंख होने के बावजूद भी उड़ नहीं सकते। हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, कौन से पक्षी का अंडा सबसे बड़ा होता है? तो इसका सही उत्तर है शुतुरमुर्ग। इसके अंडे का आकार छः इंच लंबा और पाँच इंच चौड़ा होता है। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, आसमान में उड़ने वाला सबसे भारी भरकम पक्षी कौन सा है? तो इसका उत्तर है दक्षिण अफ्रीका में कोरी नाम का पक्षी पाया जाता है जो कि 19 किलो वजन का होता है। फैलने पर इनके पंख करीब ढाई फुट तक हो सकते हैं, लेकिन यह जमीन पर ही उड़ सकता है। वहीं समंदर के ऊपर उड़ने वाले पक्षियों में वॉन्डरिंग अल्बाट्रॉस को सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी कहा जाता है, जिसका वजन साढ़े आठ किलो तक हो सकता है और इनके पंख करीब बारह फुट तक फैल सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक शेयर भी कर दीजिए। धन्यवाद।